जो वो बेवकूफ़ों की तरह खुद ही उछाल रहे हैं ऐसे प्लेटफॉर्म पे। गंदे लोगों को मैं अपने दिमाग में कतई नहीं रखती कि मैं कंसिस्टेंसी तो रही है कमीनेपन की। आप पैर वो यहाँ या वहाँ होता गिरने में तो या तो सिर या तो माथा मुनव्वर का या तो कमर मुनव्वर की जानी थी, which was like oh my god, like what the hell.
Hello and welcome TellyMasala, मैं हूं फैजान और मेरे साथ में है इस वक्त रिंकू जी दोबारा से, यानी हमारे साथ में फिर से बैठे हुए हैं आज रिंकू जी। रिंकू जी बताइए कैसा लग रहा है, बहुत पार्टी वार्टी कर रही हैं आप इन दिनों?
अरे ना भाई, मैं कोई पार्टी शार्टी नहीं कर रही हूँ, मैं अपने घर में आराम से बैठती हूँ, bigg boss देखती हूँ, इंजॉय करती हूँ और फिर आप लोगों के कुछ वीडियोस देखती रहती हूँ bigg boss रिलेटेड जो होता है, और फिर सो जाती हूँ। तो मैं कोई पार्टी शार्टी नहीं करती।
महाकाल गए और, और समर्थ बाहर आ गए।
बस बाबा का यही चमत्कार।
कुछ बोला था क्या वहाँ पे, ऐसा कुछ दुआ बुआ मांगी थी कि भाई मुझे बाहर भेजने वाले को बाहर भेजो?
मैं ऑनेस्टली वहाँ पे मेडिटेशन के लिए गई थी, वो मैंने की। इन ऐसे गंदे गंदे लोगों को मैं अपने दिमाग में कतई नहीं रखती, बट डेफिनेटली समर्थ का निकलना was a very pleasant news for me personally, क्योंकि uh, समर्थ जब तक एंटरटेनिंग था बहुत मज़ेदार इंसान था, पर जो वो ऑफ हैंड गया और वो पोकिंग में गया, चाहे वो मेरे तक भी जो भी बातें हुई जहाँ मैंने उसे बोला मैं उल्टे हाथ का थप्पड़ लगा दूंगी, और अभिषेक तक जहाँ एक्सटेंड हुआ, so honestly it was good riddance to bad rubbish.
Family week देखा आपने जब उनके पापा आए और ईशा के पापा आए, जो आमना सामना उन दोनों को हुआ, उसको देखकर क्या रिएक्शन था
आमना सामना दोनों फादर्स का या ईशा के पापा और समर्थ का?
फादर्स का? इवन मैं जो क्लिप देखता हूँ कि जहाँ पे दोनों बैठे हुए हैं और दोनों आपने देखी वो क्लिप?
हाँ हाँ देखिए, पर ईशा के पापा बड़े mature and you know very calm compose बंदे लगते हैं। समर्थ के पापा समर्थ की तरह ही नॉटी लगते हैं, <laughs> you know बड़े मछले हुए से जैसे कहूँ तो। तो डेफिनेटली वो बड़ा फनी वीडियो था, मैंने देखा, वो कौवा बोल रहा है, ये दोनों बैठे हैं ऐसे ऐसे देखी जा रहे हैं। So it was kind of little hilarious, but हाँ nice, it was interesting week. ये लोग जब आए और ईशा के पापा ने बहुत uh, बहुत अच्छे से, बहुत सुलझे तरीके से you know अपना स्टे वहाँ पर किया, जो भी ईशा को समझाना था, जिस तरह समझाना था, it was very like very ऐसे लगा कि यार इसके पापा बड़े अच्छे हैं, you know ये कैसी बेटी निकलाई इनकी, काइंड ऑफ थिंग। वो समर्थ के पापा को देखकर तो लगा कि ये नॉटी है तो अंकल भी, मतलब मैं क्यों अंकल बोल रही हूँ, समर्थ के पापा भी नॉटी टाइप्स ही लग रहे थे, मतलब मस्ती मस्त मौला टाइप्स। तो बड़ा अच्छा वक्त मुझे। इनफैक्ट मुनव्वर की सिस्टर अमरीन जो जाके आई, तो उन्होंने वापस आके मुझे फ़ोन भी किया और बोला Munawar is missing me and he was telling कि uh, मेरे जाने के बाद वो बहुत अकेला पड़ गया, बहुत टूट गया। And apparently Mannara was saying कि भाई मैं बैठती हूँ तो ये you know he doesn't sit with me and all.
तो all that I was like yeah I know मतलब मैंने एपिसोड में ही देखा है ऑफ कोर्स। I was like नहीं ठीक है चलो, as far as he is doing good.
और कुछ बात हुई आपकी मुनव्वर की बहन के साथ में, मतलब और कुछ उन्होंने ऐसे बताया?
उन्होंने बेसिकली बताया तो काफ़ी लोगों के बारे में जहाँ जिनसे उनकी बातचीत हुई, बट हाँ, पर उन्होंने मुनव्वर को बहुत करेक्ट चीज़ बोली कि भाई तुम क्यों सुन रहे हो इतना लोगों का, कोई भी आता तुम्हें मुंह उठा के बोल रहा, कोई भी आता तुम्हें मुंह उठा के बोल रहा, तुम लिहाज लिहाज में कितना सुन रहे हो। और फिर आप जब बहुत ज़्यादा लिहाज करो ना तो फिर ऐसा लगता है यार ये बंदे ने गलती की है इसीलिए ये चुप है, बट ऐसा ज़रूरी नहीं होता। बट फिर वही बात है कि उस चीज़ को समझना पड़ता है कि बेटा बोल, जवाब दे।
सही बात।
अब जब कल विक्की ने भी एपिसोड में बोला वो देख तेरी असलियत, वो देख, तो उसने बोला ना हाँ देख रहा हूँ, चल अरे तू सामने क्यों आ रहा है, हट देखने दे मुझे असलियत। अरे मतलब क्या है भाई, तुम सारे दूध के धुले अंदर बैठे हुए हैं, सबके कच्चे चिट्ठे खुलने पे आ गए, bigg boss खोलने पे आ गए ना, तो पता नहीं किस किस के क्या कांड निकलेंगे खाम खा। तो definitely Amreen spoke to me for a long time और ये था कि मुनव्वर आएंगे तो डेफिनेटली हम सब मिलेंगे साथ में and it will be fun. और तो बातें नहीं बोल सकती, उन्होंने कईयों के बारे में बताई है, बट या ऑल गुड। मतलब मुनव्वर को सही
कईयों के बारे में क्या बताया जो मतलब नहीं बोल सकते अब अगर आप वो बताना चाहो?
जो उन्हें एज अ सिस्टर, जो उन्हें as a sister definitely as an audience and as a sister लगा, और उन्हें वो मौका भी मिला कि अंदर जाके वो वन टू वन एक सामने गेज कर पाए। And she was not very happy with a lot of people inside the house and definitely Abhishek और मुनव्वर को मिलके वो काफ़ी खुश,
लेकिन बहुत भरी हुई सी बैठी हुई थी वो आयशा के लिए जब वो आई। इवन मुनव्वर ने भी बोला कि
क्योंकि Ayesha has damage, tried to damage Munawwar's reputation, so good enough reason कि मुनव्वर की सिस्टर उनसे अपसेट रहे। And for that matter at that point of time Mannara ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी थी एज यूजुअल अपना बड़ा मुंह खोलने के लिए, क्योंकि जब वो जो मैंने हमेशा बोला है, मनारा जब बोलती है उसे एहसास नहीं होता कि वो क्या क्या बोल जाती है और कितना बोल जाती है and how hurtful it can be. और फिर तुम अपने हिसाब से ओ ओ you keep doing this, like really what is wrong with you dude. उसकी बहन आई थी मिताली, ऐसे था कि लिटरली जमीन आसमान का अंतर दोनों बहनों में। मतलब I think I will get along with Mitali more than Mannara, you know sensible लड़की लगी, हालांकि मनारा की छोटी बहन है।
और इन दिनों बहुत ज़्यादा चर्चा में है वो है विकी की मॉम, वो कैसे लगी आपको? कई सारे मीम्स बन रहे हैं उनके ऊपर, कई सारे वो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहे हैं भाई सोशल मीडिया के ऊपर और बहुत ज़्यादा।
अरे यार सो फेमस यार, so cool, I think she is damn cool. मतलब अ, मुझे ना लगता था जब हम टीवी सीरियल्स करते थे तो मुझे लगता है यार ऐसे कौन बोलता है, ऐसे कौन सास होती है, ऐसे कौन क्या होता है, भाई आज की तारीख में ऐसा नहीं होता।
जी।
बट आंटी जी ने मेरे भ्रम को तोड़ दिया कि नहीं आज भी ऐसा होता है, आज भी ऐसे परिवार हैं जो प्रतिष्ठा में, प्रथा में, व्हाटएवर दोज वर्ड्स, उन सब चीज़ों में डेफिनेटली विश्वास करते हैं, which is very good, which is extremely good, क्योंकि मैं एक जॉइंट फैमिली में रही हूँ बचपन से ही, till I got married, and तो मुझे पता है यार वो जॉइंट फैमिली कल्चर बहुत अलग होता है, सोच अलग होती है, बहुत रहता है, एंड I understand that. तो डेफिनेटली उनकी एक्सपेक्टेशंस एक हद तक, या उनका जो कहना, क्योंकि देखो एक होता है ना कि आप और हम अकेले रह रहे हैं तो भैया कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अरे we know mama, we know what we doing.
Yeah.
But जब आप एक परिवार में रहते हो ना, तो डेफिनेटली परिवार में अगर सवाल उठते हैं तो जवाब देने पड़ते हैं। So I will not disagree with the fact कि ऐसी फैमिलीज अभी भी एग्जिस्ट करती हैं, which was very you know really nice to know कि आज भी ऐसा है। एंड it matters. Aunty जी की सोच जो है, ये हुआ कि बड़े अरसे बाद ऐसे कोई रियलिटी में इंसान दिखा, अब तक तो मैं कैरेक्टर्स ही कर रही थी, तो आंटी मेरी इंस्पिरेशन बन गई। मुझे बड़ा अच्छा लगा उन्हें देख के, मतलब मुझे इतना मज़ा आया, मैं आपको बता नहीं सकती। वो वहीं पे बैठे बैठे अंकिता की मम्मी को भी आंखें दिखा रही है कि ओ my God, she was too cute यार। I think she was too cute, she was damn cute यार, सॉरी बट या ठीक है, कुछ कुछ बातें हैं definitely. I know your next question is going to be, उनको थेरेपी रूम में बोला, you know उनकी मदर को विकी के पापा ने फ़ोन करके, ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए, जिसका I think Ankita ने बहुत सही तरीके से बात की कि भैया प्रॉब्लम मेरे और इसकी, आप मेरे माँ बाप को, मेरे फादर जो अभी रहे नहीं, so why do in laws go to लड़की के माँ बाप पे क्यों चले जाते हैं, ये तो मुझे आज तक समझ नहीं आया।
Yeah.
ना वो तुम्हारे साथ रहते हैं, ना वो you know इतना कोई मिलना जुलना, तो हर अगर मैंने कोई गलती की तो इसमें मेरे पेरेंट्स की, तो अगर मेरे माँ बाप ने मुझे ज़िंदगी में गलत सीख दी है तो आपने भी अपने बेटे को गलत सीख दी होगी, ये क्यों भूल जाते हैं? ताली तो दो हाथ से बजती है ना, अच्छे में और बुरे में, सही में और गलत में। तो अगर कहीं कुछ अंकिता से गलत कर रहे हैं तो फिर विक्की ने भी तो कुछ किया ही होगा, चाहे दो टका किया तो है, तो आपने सिखाया था उसे कि टेलीविज़न पे आके अगर कहीं अंकिता you know irritate हो रही है या वर्कड अप हो रही है विक्की के किसी बिहेवियर को लेके, एंड विक्की इतना इग्नोरेंट है कि उसे समझ में ही नहीं आ रहा पर मैं कर क्या रहा हूँ, whatever it is, your wife is uncomfortable, you want her to sit, understand, compromise na, you also need to do that. फिर विकी का ये कहना कि तू तो ऐसी है, तू तो यही करती रहती है, तू तो आंखें दिखाती रहती है, सब दोस्तों को भगा देती है, या तू डोमिनेटिंग है, तो भैया ईगोइस्टिक डोमिनेटिंग दोनों है, दोनों ही है, ऐसा नहीं है एक है।
But लेकिन रिंकू जी,
अम, ठीक है, पर आप इस ऐसे प्लेटफॉर्म पे हो जो आप दोनों को मे बी वो कहते हैं ना, एक जो विक्की एक पॉइंट पे शायद बोल रहा था कि एक रेखा ड्रॉ करनी पड़ती है कि इसके आगे हम नहीं जा सकते, पर आज तो दोनों उस रेखा को मिटा के बैठे हुए हैं और दोनों कर रहे हैं जो करना है, जैसे बिहेव करना है, जैसे बोलना है। मैं रहूँगी, मैं नहीं रहूँगी। अंकिता अजीब से गिल्ट ट्रिप पे चली जाती है, इनसिक्योर हुई पड़ी है। I don't understand, maybe 13 weeks in Bigg Boss is you know kind of psyching her up away from the family, या फिर इतने टाइम ऑब्वियसली अपने हस्बैंड वाइफ एक दूसरे के साथ चौबीसों घंटे रहते नहीं है, और अगर रहे हैं तो इतने सारे, अ, लोगों के साथ, I don't know, too many things can work on the mind.
But जिस तरह से <clears throat> जिस तरह से विकी बार बार उन्हें कहते हैं कि तुम इनसिक्योर हो, तुम्हें कई सारी चीज़ों से
पर वो बिहेव भी तो वैसा ही कर रही है यार, और वो खुद बोल भी रही है, वो ये नहीं कह रही कि मैं इनसिक्योर हूँ, बट वो खुद बोल भी रही है मुझे मेरे बिहेवियर पे हो रहा है। मैं why you behaving like this, tell me why she is behaving like this, क्योंकि विकी कुछ कर रहा है। अरे मैं आपसे पूछ रही हूँ,
नहीं, मुझे तो है, मुझे ऐसा लगता है कि अंकिता को बहुत ज़्यादा बुरा लगता है कि वो जब उन्हें छोड़ के किसी और के साथ में बैठते हैं।
और क्या करते हैं
बातें।
तो फिर बुरा क्यों लगना चाहिए?
अब इसका जवाब तो मुझे लगता है कि अंकिता
तो विकी शुरू से ही कर रहा है और अंकिता तो शुरू से ही बोल रही है तू मुझे टाइम नहीं देता, तू मुझे टाइम नहीं देता, तू मुझे टाइम
नहीं, लेकिन उनका ये कहना है कि तुम यहाँ तो तुम जो कर रही हो वो कर ही रही हो, लेकिन इवन मेरे साथ में घर पे भी ये सारी चीज़ें करती हो।
घर पे भी यही करते, मुझे मैं कहीं जाता नहीं, मैं कहीं आता नहीं अकेले, ये वो, विच इज़ वेरी दिस, ये कैसा है यार, how can you do that?
थोड़ी सी अजीब लगी आपको ये सारी बातें सुनने में?
हाँ ऑब्वियसली, ऑब्वियसली मुझे अजीब लगी। मुझे तो विक्की का ये कहना भी बड़ा अजीब लगा कि अंकिता अपने ससुराल पूरे साल में 15 दिन जाती है। यार मैं शायद वैसे ख्यालों की हूँ, ऐसा नहीं कि चलो आपका काम आपका सब कुछ इधर है, आप यहाँ प्राइमरीली आपका बेस मुंबई है, all understood, but when you know that how the family is and this is the man you wanted to spend the rest of your life, तो देन डेफिनेटली, और उसके लिए फैमिली यार I don't know.
इवन इवन कुछ या इवन फाइनेंशियल चीज़ों को लेकर भी कई सारी वहाँ पे बात हुई है, वहाँ पे जो आपने सुना हो।
हाँ बट यार देखो ये उनकी ना बड़े पर्सनल अफेयर्स हैं जो वो बेवकूफ़ों की तरह खुद ही उछाल रहे हैं ऐसे प्लेटफॉर्म पे, जिससे पूरी दुनिया को मौका मिल रहा है ये सबको डिस्कस करने के लिए, जिससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। वो क्या फाइनेंशियल क्या नहीं यार, वो हस्बैंड वाइफ की बात है, ये वो जाने उनका क्या है। वो the hell are we to even sit and discuss it. चाय भी नहीं पी रहे, चाय पे चर्चा भी नहीं है। मतलब मैं क्या बोलूँ, ना मैं उनसे कभी मिली, ना मैं उनके घर में कभी रही, ना मुझे, and it is none of my business to क्या बोलूँ।
या
ठीक है यार, हस्बैंड वाइफ है, आपस में एक अंडरस्टैंडिंग रख के चल रहे हैं, जो भी है।
नहीं, मतलब नेशनल टेलीविज़न पर ये सारी चीज़ें हो जाना।
बेवकूफ़ है दोनों, what the hell are they doing. ये बातें कोई ऐसे लाता है
इवन उन्होंने इवन उन्होंने वहाँ पे एक और भी कंसर्न दिखाया कि भाई मैं नहीं चाहती कि तुम तुम टीवी पर कहीं ना कहीं तुम्हें तुम्हें एक वो वुमेन नजर कर तुम्हें टैग लगे।
कि क्यों बोल रही है अंकिता, 2-3 बार बोल चुकी है, और मेरा ऐसे ये क्यों ये शब्द यूज कर रही है।
उसको देख रही है जो उसे अच्छा नहीं लग रहा है, और विकी क्यों मैं क्या कर रहा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ के चक्कर में, तो फिर लगे रहो, बनाओ, वही है, बनाओ एक दूसरे का तमाशा टीवी पे, और फिर हम बैठ के यहाँ चर्चा करेंगे उन्होंने ऐसा क्यों बोला, उन्होंने वैसा क्यों बोला। छोड़ो यार, अब तो वो आएंगे तो आप लोग ने 2500 सवाल तो इसी पे कर रहे हैं।
बहुत जल्दी सवाल होने वाले हैं उनसे, जिस तरह से मैंने आपको ऑफ कैमरा बताया था।
हाँ वही कि डेफिनेटली आप उनसे ही इतने सवाल करने वाले हैं इन सब चीज़ों को लेके। ये चीज़ें साइक पे प्ले कर जाती है भैया, क्योंकि आ, वो विक्की या अंकिता भी, बट वो लोग ऐसे नहीं है कि
सही बात। इवन इवन या
रात गई बात गई। Vicky everything, see because everything will go on air, it is going to psych that man out very badly and his family.
सही बात है।
Already वो साइक कर चुका है, जो अंकिता, जो विक्की को bigg boss ने भी बोला और जो करण सर ने बोला, फिर जो अंकिता ने बात बताई,
या नहीं, इवन विकी ने भी ये चीज़ कही है यार, सब मेरे अंदर ही गलत है कि मैं गलत, मेरी फैमिली गलत, मेरी माँ गलत।
वही चीज़ अंकिता भी बोल रही है, मेरे से ही गलती हो रही है, मैं ही लड़ती जा रही हूँ, मैं ही लड़ती जा रही हूँ। तो बात देखो, ता, ताली तो वही मैंने कहा ना, ताली दोनों हाथ से बजती है। अब आपको लग रहा है आप गलत हो, आपको लग रहा है आप गलत हो, चलो अच्छी बात है, अब बैठ के हटाओ ये चीज़ें। एंड जो विक्की अंकिता को बोल रहा है अभी हटाओ अब यहाँ से, पर तुम भी तो अपनी हरकतें सही करो कि वो इनसिक्योर होना बंद करे। तो फिर अब उसके माँ बाप ने थोड़ी ना सिखाया था ये सब करना।
एंड कल जो टॉर्चर टास्क में जो जो कुछ भी हुआ उस पर आपका क्या कहना है? आ, क्या लगता है वहाँ पे कौन सही था कौन गलत था, टीम ए और टीम बी? क्योंकि दोनों की तरफ से कई सारी चीज़ें हुई हैं।
देखो टास्क तो टास्क है, अब टास्क को जीतने के लिए हमें जो करना है वो करना पड़ेगा। पर हम ये क्यों भूल गए कि भाई अगर टीम ए टास्क करेगी तो टीम बी भी टास्क करेगी, भाई दोनों ही टीमों को टास्क करना है, है ना। और वो जितनी देर होल्ड कर पाएंगे बजर को वो टीम जीतेगी वाला हिसाब किताब तो क्लियर ही था। तो फिर आपने जो भी किया उनको हराने के लिए कि वो बजर छोड़ दें, वो ये कर, जो भी टॉर्चर आपने जिस हद तक किया, फिर आप इतना डर क्यों गए? जो सारे मसाले बा-, बाल्टियाँ सब छुपाने में लग गए, तो वो क्या लगाते हैं आपके मुंह पे? क्रीम लगाते हैं, ऑयल लगाते हैं, या आपको खाना खिलाते हैं, चाय पियोगे, चाय पी लो, खड़े रहो आराम से। तो मतलब फिर आपने तो पहले ही हार मान ली, आपने तो फेयर फाइट की ही नहीं। करो ना फेयर फाइट, मजा भी आता है यार। ठीक है, it's a torture task, it's a torture task, पर जाओ तुम वो 29 मिनट 51 सेकंड, मजा आता है ना खेलने में। ये तो पहले ही हार मान जाते हैं, अरे छुपा दो छुपा दो, कोई कुछ ना कर पाए। अरे तो क्या करे, तुम्हारे कपड़े आयरन करके तुम्हें पहनाए वहां पे। कैसा गेम है यार, ऐसे थोड़ी ना खेलते हैं। या तो मम्मी पापा की कस्में खाते रहते हैं ये लोग गेमों में, या टास्क नहीं करते, या टास्क को बिल्कुल ही बच्चों वाला चीज बना देते हैं। It's been a very rubbish thing this time with task and Bigg Boss.
एक और एक और दोनों के बीच में एक जो चीज़ हुई थी जहाँ पे आप विकी और मुनावर की जहाँ पे लड़ाई हो गई कि मुनावर को खींच लेते हैं विकी, जहाँ पे फिर मुनावर आते हैं फिर उनका गला पकड़ लेते हैं और फिर वो, हाँ, इस तरह की चीज़ें हुई मतलब या
पेड़ से गिराया या विक्की ने किया। I know that which is not wrong, क्योंकि अगर आप वो वीडियो को गौ-, गौर से देखेंगे तो मुनव्वर एक फुट की चौड़ाई की टेबल पर गिरा है, जंप मारी। It was not a plan jump कि मैं यहाँ से जंप मार के यहाँ पे पैर रखने हैं, it was he fell off का मतलब ये है कि वो पैर आगे जा सकता था या पीछे आ सकता था। उस एक फुट चौड़ाई के, अ, टेबल के आगे लकड़ी की बेंच है लोहे के, अ, सपोर्टर्स के साथ, और उसके पीछे जिस पे वो पेड़ जड़ा हुआ है वो सीमेंट की गुलाई की दीवार है। तो जरा पैर वो यहाँ या वहाँ होता गिरने में तो या तो सिर या तो माथा मुन-, मुनव्वर का या तो कमर मुनव्वर की जानी थी, which was like oh my god, like what the hell. तो इतना क्या पागलपन, इतनी फटी पड़ी थी तो फिर क्यों किया उतना सब कुछ? करने से पहले पता था ना अभी हम करेंगे फिर इनकी बारी आएगी, तो उतना करते ना कि भाई चल हम इतना ही करेंगे तो ये भी इतना ही करेंगे। तब तो बड़े मजे से तुमने ये लगा वो लगा ऐसा कर वैसा कर, अपने बारे में सब छुपाओ छुपाओ छुपाओ, which is very wrong. And then when he's trying to remove it, you pushed him out of the bloody tree. यार, it's not funny, but जरा कहीं गलत कुछ लगे बंदा मर जाए, एक नस गलत चली जाए ना अंदर, इसकी गारंटी कौन लेगा? आपने तो एक सेकंड नहीं सोचा। सो आई ऑनेस्टली, ठीक है भाई, गर्दन क्या कुछ भी पकड़ सकता था वो तुम्हारा, तुम पकड़ के नीचे गिरा सकता था। So I am not, uh, upset about this, I am upset about Vicky's behaviour. वो कर क्या रहा है, क्या हो गया? गेम शो गेम शो करते आए हो ना, तो गेम शो में गेम खेलो ना। अब क्या हो गया लास्ट वीक में, ऑलमोस्ट लास्ट वीक में फट गई, तो पहले ही हार मान ली तुमने। तो उन्होंने तो सिर्फ तुम्हें एक सर्टिफिकेट दे दिया ना डिस्क्वालिफिकेशन का, हार तो तुमने पहले ही मान ली थी। क्या ही बोले यार, ठीक है फिर ऐसे ही टास्क खेलते रहो। और हम क्या बोले, bigg boss ने खुद ही बोल दिया है, तो जब एटलीस्ट हम जो सोच रहे हैं या हम जो ओपिनियन दे रहे हैं, कम से कम वो भलती ओपिनियन तो नहीं है ना यार।
लेकिन कल आपको लगा कि मतलब मुनावर में अब कुछ बद-, नया बदलाव देखने को मिल रहा है, अपनी चीज़ों के लिए थोड़ा वो लड़ते हुए नजर आ रहे हैं, जिस तरह से आपने स्टार्टिंग में कहा था।
यार क्यों नहीं लड़ेगा इंसान? अगर एक ल-, लड़ाई ना लड़के एक लड़की की इज्जत को रखने में, खामोश रहने में बेटर है, खुद की इज्जत को बचाने में भी, तो उसमें गलत क्या है? Yes, at the same point जो मनारा ने बिहेव किया, जो अमरीन उनकी सिस्टर ने उनसे कहा कि भाई तुम काहे सुन रहे हो इतना कुछ, बोलो नहीं जवाब दूंगा या जो भी मतलब तुम्हारी बात है, तो ठीक है डेफिनेटली यार कभी कभी आपको नहीं समझ में आता है। ऐसा नहीं है कि भाई सारे बॉर्न जीनियसेस होते हैं, हर सवाल का जवाब आपके पास तैयार है। कई बार नहीं समझ में आता है भैया बुद्धि नहीं चलती कि क्या करे यार, छोड़ो यार, बेटर है चुप रहो। एक बोलूंगा वो दो बोलेगी, दो बोलूंगा वो चार बोलेगी, बेटर है let it pass out. But ठीक है, maybe the sister came and give him some sort of you know, uh, support, give him some sort of strength कि भाई तुम्हें बोलना पड़ेगा, तुम ऐसे चुप मत बैठो, तुम अपने लिए बात करो।
सो बी it. कभी कभी ज़रूरत पड़ती है यार, अच्छे खासे स्ट्रॉन्ग इंसान को भी सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है। तो जो उनकी बहन ने आके उन्हें डेफिनेटली वो किया, bigg boss ने भी किया डेफिनेटली, करण सर ने किया। तो फिर कभी कभी ज़रूरत पड़ती है यार, ऐसा नहीं है कि कोई इंसान स्टील का बना हुआ है, स्ट्रॉन्ग से स्ट्रॉन्ग आदमी टूट सकता है।
एंड जो अब टीम बनी है जो मुनावर की, मनारा की और अभिषेक की, उस पर अरुण जी की, उस पर आपका क्या कहना है? क्या मनारा ने जो अब जो स्टैंड लेना शुरू किया है जो मुनावर के लिए, वो देखकर कहीं ना कहीं थोड़े से आप शौक हैं?
नहीं, आप शॉक्ड हैं?
नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि आपका क्या मानना है इसके
नहीं हूँ, क्योंकि मनारा का देखो अव्वल तो ये टीम वर्क था, let's not forget that, even if I have to say it in that sense, तो ये टीम वर्क था। तो टीम में तो यार हम तीनों की एक टीम है, चाहे आप और मैं, आप हमारा शायद सुबह ही तू तू मैं मैं वाला या कुत्ते बिल्ली वाला झगड़ा हुआ होगा, पर शाम को एक टास्क है, हमें एज अ टीम वहाँ रहना है। तो फिर वो छोड़ो, अब ये काम एज अ टीम हम हमें डट के एक करना है, which I think Mannara is doing. क्योंकि उस दौरान मनारा ने खुद ने कहा कि ये टीम, हम एक टीम में है, इसीलिए I am behaving the way I am. Obviously I will protect कि तुम मसाले ले रहे हो उससे, ये मेरा टीम मेंबर है तो I will protect. और एनी which ways वो team should behave like this. हाँ, वो काम खत्म हो जाए फिर तुम उधर तुम उधर, वो अलग चीज़ है, बट भैया वो टीम एक टास्क है, उसको पूरी तरह से खड़े साथ रह के करना है एक दूसरे को। So I think Mannara is doing the right thing being a team, a player of the team.
Well, अब अभिषेक का गेम कैसा लग रहा है आपको? मतलब लगता है कि अब थोड़ा सा वो बदल, उनका गेम का पैटर्न थोड़ा बदल सा गया है या कुछ अलग तरह से अब खेलते हुए नजर आ रहे हैं?
हाँ, मुझे अभिषेक बहुत अच्छा लगा, मुझे खैर हमेशा से ही अच्छा लगा। तो मुझे बस ये लग रहा है कि जैसे ये आया था, you know, जो भी जैसे सर ने भी बोला, सलमान सर ने भी कि, या bigg boss ने बोला कि तुम bigg boss चाट के आए हो, देख के आए हो, घिसा पुर-, घिसा पुराना नहीं चलेगा, और जो भी उसका गुस्सा, जो उसका अग्रेशन था, तो ऑनेस्टली मुझे वो अभिषेक से अब जो मैं अभिषेक देखती हूँ ना, मुझे लगता है thank God ये bigg boss में आया, because बहुत सीखने मिलता है।
Yeah. Yeah.
आप हंड्रेड परसेंट तो अपने आप को नहीं बदल सकते, बट आपको सीखने बहुत मिलता है। And I am glad to see that lovely change in Abhishek, you know, जो पहले पागल की तरह होता था, से it's a commendable thing to see him कि मेच्योर हो गया थोड़ा, सॉर्ट ऑफ थिंग।
Yeah.
ऐसा नहीं कि लड़, लड़ता नहीं है, but you can see that little maturity in him to handle things in a better way. ये ज़रूरी नहीं है कि हर इंसान दस दिन में सीख जाए, कईयों को वक्त लगता है ना। I am glad कि वो इतना वक्त रहा कि वो अपने बारे में वो बदलाव को समझ पाए। That's nice.
And क्या लगता है कि समर्थ के जाने के बाद में कि अब क्या लगता है कि ईशा की गेम में अब कुछ बदलाव आएगा?
ईशा को चले जाना चाहिए अब, that's about it. तो पूरी गेम में बदलाव आना चाहिए, क्योंकि ईशा का वैसे भी कोई एलिमेंट था नहीं। बाहर की बातें, पुरानी बातें, छिछोरेपंती की बातें, अपने आप अपनी इज्जत उछालने की बातें, क्योंकि अगर आप अपनी इज्जत उछालोगे तभी तो आप अभिषेक को उछाल पाओगे ना। तो वो सब करने के बाद अब जब समर्थ तो खैर वैसे ही किसी काम का नहीं था, समर्थ तो चलो अच्छा ही हुआ गया, दे, you know, देर आए दुरुस्त है। और ईशा अब क्या कर रही है, बस एज यूजुअल भोंपू, एक भोंपू बजता है ना, ये वो भोंपू की तरह ही बज रही है, वरना ये कर क्या रही है?
ऐसा लगता है आपको कि मतलब कि भोंपू की तरह बजती रहती है।
आपको नहीं लगता भोंपू की तरह बजती रहती है? कितनी बार तो उसे खुद नहीं पता होता वो बोल क्या रही है, बस वो बोलती रहती है। अरे क्या बोल रहे हो, अरे ऐसे थोड़ी ना बोलता है, ये क्या तरीका होता है, नहीं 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 नहीं, अरे पर बोल क्यों रही है तू? I am not kidding, a lot of time she doesn't know why she is saying something, she is just saying. ये चार पांच लाइनें रिपीट मोड में, चलो चलो, और ऐसे बैठ के कभी आप देखो ना, आपको लगेगा ये क्यों कर रही है ऐसे। And I am not kidding. जब आप bigg boss के घर में होते हो और एक झगड़ा चल रहा है ना, तो उसको ऐसे कभी ऐसे बैठ के देखो, उसको देखो, उसको देखो, वो कैसे कर रहा है, और वो ईशा को देखो, ईशा को, वो अपने ही एलिमेंट में चिल्ला रही है, वो क्यों बोल रही है ऐसे, लड़ाई तो इधर चल रही है, ये क्यों बोल रही है ऐसे? फिर थोड़ी देर में चुप हो जाएगी और जाके बैठ जाएगी, हो गया इसका, हाँ भाई चलो। It's so funny.
ये तो आपने ईशा की नकल करके हमें बता दी। अब मैं आपको तीन नाम और बताऊंगा जिन, जिनकी नकल आपको करनी है और आपको बताना है कि हाँ भाई वो इस इस सिचुएशन को किस तरह से बोलती है। ठीक है, तो बताइए मुनावर।
अरे क्या मुनव्वर, क्या क्या,
मतलब कि उनकी अगर मिमिक्री करनी होगी तो कैसे करेंगे आप, या उनके अंदाज में उनके स्टाइल में अगर आपको कोई बात कहनी है तो क्या कहेंगे?
अरे मैं नहीं कर सकती मिमिक्री एंड ऑल, ये सब नील और ऐश्वर्या करते हैं।
कितना बढ़िया किया आपने ईशा का,
मैं ईशा की नहीं कर रही थी, मैं मेरी कर रही थी। अब मैं मेरी नकल नहीं बता रही थी, मैं बता रही थी कि जब घर में झगड़ा चलता है ना, तो ईशा एक कोने में खड़ी होकर चिल्लाती रहती है या कहीं भी चिल्लाती रहती है। तो आप अगर ईशा को देखेंगे और जो झगड़े को देखेंगे, आपको रियलाइज होगा कि ईशा क्यों बोल रही है। मैं आपको ये बता रही थी कि why she yelling, उसकी बात का उसकी बात से कोई लेना देना नहीं है।
लेकिन बहुत अच्छा मोमेंट दिया है वो आपने, इवन वायरल होने वाला है मैम मोमेंट में, उस मोमेंट की अगर मैं बात करूँ तो।
अरे बाप रे, अच्छा। अरे तो ए, जिस दिन वर्ल्ड कप था ना, उस दिन विक्की और अभिषेक की लड़ाई चल रही थी गार्डन में।
या
उधर ना मुनव्वर खाना खा रहा था, मैं ऐसे बाजू सोफे पे बैठी थी, ईशा वहां से ऐसे चलती हुई आई, तो समझो मेरा ध्यान गया ईशा पे, ईशा से चलती हुई आई, मेरे सामने खड़ी हुई, पीछे वो कैमरा वाली गली है, मतलब ये सोफा है ना, तो पीछे कैमरा वाली गली है और ये गार्डन है जहाँ विक्की और अभिषेक लड़ाई कर रहे हैं।
जी
तो ईशा ऐसे आई, ऐसे कैमरा की तरफ देखा, समझो अभी ये कैमरा है और लड़ाई पीछे है। अरे ऐसे थोड़ी ना होता है भैया, ऐसे थोड़ी ना होता है, ऐसे कैसे चलेगा, और इतना बोल के चली गई। और मैं ऐसे, मैं, मैं ऐसे बैठ रही हूँ, उसे देख रही हूँ, और जब वो इधर कैमरा की तरफ चिल्ला रही, जबकि लड़ाई पीछे चल रही, तो मैं ऐसे देख रही हूँ।
ईशा लड़ाई पीछे, वो अपने तीन डायलॉग बोली और ऐसे चली गई। तो मैं मुनव्वर को देखा, मैंने कहा क्या है, छोड़ो ना, खाना खाओ, खाना खाओ, छोड़ो, इधर आधे लोग ऐसे ही हैं, कुछ भी बोलते रहते हैं। I am really telling you, एक दिन एक लड़ाई में, इम्यूनिटी टास्क के लड़ाई में, मैं अंकिता, सना, खानजादी, वो टास्क करना था, तो मैं इन सबको ना, ये तीनों ने घेर लिया था, इन सब सारे घर ने इन तीनों को घेर लिया था। तो मैं सबको हटा रही थी, भाई bigg boss ने कहा है पीछे हटो, इन तीनों का फैसला होगा, इन तीनों का फैसला होगा, अभिषेक तू भी पीछे हट। bigg boss ने कहा हाँ ठीक है। मैं bigg boss ने कहा इनका फैसला होगा, ईशा चल हट। अरे नहीं रिंकू जी आप ऐसा नहीं कर सकती, अरे अरे। मैंने बोला ईशा, मैंने क्या बोला, नहीं ये इनका फैसला होगा। तो अभिषेक ने बोला तो तू चिल्ला क्यों रही है, ये भी तो वही बोल रही है कि पीछे हटो इनका फैसला होगा। मैंने कहा तू ऐसी चिल्लाती रहती है, सुनती भी नहीं है तू। So she really needs to go now, honestly, she's nuisance, total nuisance. कुछ भी बोलती है यार वो। और उसके पापा क्या बोलते हैं, या किसी ने मेरे को किसी ने इंटरव्यू में बोला बच्ची है, मैंने बोला हाँ बच्ची है तो bigg boss में नहीं भेजना चाहिए था ना।
मैंने पूछी थी वो बात आपसे।
आप नहीं पूछी थी तो हरकतें तो उसकी बच्ची जैसी है नहीं कहीं भी, स्टार्ट टू एंड तक कौन सी हरकतें उन्नीस या बीस साल की लड़की की तरह है। She is far mature for her age.
मेरा बहुत कम टाइम बचा है फिनाले को लेकर, किसको विनर बनते हुए अब देखना चाहती हैं आप पूरे गेम के हिसाब से?
यार देखो, मेरे लिए एक हाथ में, अ, स-, सलमान सर का एक हाथ में होगा मुनव्वर का हाथ, दूसरे हाथ में होगा अभिषेक का हाथ। मेरे लिए वही विनिंग सीन है। हाथ जिस मर्जी का ऊपर जाए, बाजू में दिए दोनों ही खड़े रहेंगे,
एंड बहुत सारे लोगों को लगता है कि भाई अंकिता को विनर बनना चाहिए, उस पर क्या कहना है आपका?
तो वो, वो जाने, उससे मुझे क्या लेना देना।
लेकिन डिजर्विंग लगती है आपको वो?
आपको लगती है?
नहीं, आपको क्या लगता है कि आपके हिसाब से डिजर्विंग है वो?
मुझे वो डिजर्विंग नहीं लगती है, for a simple reason, just because you are famous and
क्योंकि भाई अब जब जैसे जैसे फिनाले के डेज करीब आने लगते हैं ना, तो लोगों में ना डिबेट होनी शुरू हो जाती है, जो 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 जिसका फेवरेट होता है वो उस हिसाब से आप।
नहीं, मुझे लगता है क्योंकि अंकिता ने ना, देखो अगर हम, अगर मैं अभिषेक का एक ग्राफ देखूं, you know, तो from what which I was just even mentioning कि you know अभिषेक का एक ग्राफ देखो तो आपको अच्छा लगता है। A lot happened, you know, उसका बिहेवियर चेंज हुआ है from the time he came to everything has change. इतना कुछ किया, इतना कुछ कर गुजरा, जो भी कह लो। मुनव्वर का अगर आप ग्राफ देख लो, मुनव्वर ने एक रिश्ता उस घर में मतलब के लिए नहीं बनाया। वो रिश्ता टिका नहीं टिका, ये एक तरफा नहीं चलता, ये दो तरफा चलता है। दूसरी बात, मुनव्वर पे भी इतना कुछ हुआ, ये वो उसने सहा या जैसे जवाब देना था या आज जैसे एक उभर के निकला है, फॉर that matter fake रिश्ते नहीं बनाए उस बंदे ने, you know कि मेरे को तुम वोट आउट नहीं करोगे, क्या बोलते हैं उसको, नॉमिनेट नहीं करोगे, तो मतलब के रिश्ते नहीं बनाए। तो डेफिनेटली फॉर that reason, अगर आप, अगर हम अंकिता की बात करें, अंकिता ने जिस तरह से गेम, अ, bigg boss में एंट्री ली थी, जो फर्स्ट टू वीक्स, आप प्लीज़ वो एपिसोड्स देखेंगे तो समझ पाएंगे मैं क्या बोल रही हूँ। वो फर्स्ट टू एपिसोड्स, और अभी ये बारहवें हफ्ते से, सॉरी बारहवें हफ्ते से जो अंकिता का एक behaviour back to first two weeks similar हुआ है, तो उसके बीच में जो था ना, that was a projection.
नहीं, ऐसा नहीं होता है ना। जो मैंने उसको पॉइंट आउट भी किया in the nomination also in one to one conversation, तो उसने मुझे बोला भी कि मैं अपने आप को चेंज कर रही हूँ, पर तुम अपने आप को चेंज क्यों कर रही हो? और अगर चेंज कर रही हो, चलो एक अच्छे के लिए कि चलो यू नो मैं तरीका बात करने का अपना बदला, अ, बदली करूँ, so that people look at me in that whole classy way, you know all that stuff, तो फिर अभी क्या हो गया?
जी।
So there is been no you know that sort of, अगर हमने अभिषेक को एक गुस्सा ये वो फलाना ढिमकाना, now we seeing a very nicer side of Abhishek.
सही बात है।
We saw that whatever side of Ankita first two weeks, then we saw a very different side of Ankita in the between, and now we're seeing again Ankita back to that. So it should have been for the better, the growth, है ना?
सही बात है।
एक हम जो कहते हैं एक बदलाव, एक ग्रोथ होनी चाहिए। तो then how can you say that she is deserving? If anybody deserving also, if I'm saying besides Munawar और अभिषेक, तो फिर किसी हद तक तो फिर अगर मुझे नाम लेना भी है तो फिर मैं विक्की का लूंगी, क्योंकि विक्की में एक कंसिस्टेंसी तो रही है कमीनेपन की, जरूरी है, you like it और नॉट. विक्की जैसे लोग नहीं होंगे तो फिर अभिषेक और मुनव्वर जैसे लोग दिखेंगे कैसे? ये बात मैंने नील के साथ की थी, मैंने कहा अगर बुराई नहीं होगी तो फिर अच्छाई कैसे नजर आएगी, वो फर्क कैसे समझ में आएगा कि इसने रिश्ते बनाए।
तो आपको लगता है कि घर के विलन जो है वो विकी भैया जो विकी भैया है।
बात विलन की नहीं है, विकी ने रिश्ते बनाए, दोस्तियां की, पर उसकी काफी दोस्तियां, मैं नहीं कहती उससे सच्ची दोस्तियां नहीं की, बट मैक्सिमम दोस्तियां उसकी नॉमिनेशन की वजह से थी, नॉमिनेशन से बचने की वजह से, एक मतलब से, एक मकसद से, सही गलत who am I to tell. But क्या मुनव्वर ने या अभिषेक ने वैसी दोस्तियां बनाई कि नॉमिनेशन से बचने के लिए, उस मकसद से बनाई वो दोस्ती?
सही बात है।
विकी और मुनव्वर की एक अच्छी दोस्ती है, आज वो इस चीज पे पता नहीं आगे दोस्त बनेंगे नहीं बनेंगे, but definitely there was a point when Vicky ने मुझे बोला था कि मुनव्वर मुझे बहुत पसंद है, मैं आगे उनके साथ दोस्ती रखना चाहूँगा।
जी।
अब जिस टेंजेंट पे दोनों हैं, I don't know क्या होगा, but yeah if the third person has to be in the list then I would rather see a Vicky, कि विक्की में एक कंसिस्टेंसी तो रही है अपनी गेम खेलने की, and he is done it, you know, तो एटलीस्ट उसको तो दो।
या।
Why do you think Ankita should deserve the third place?
नहीं, लोगों को ऐसा लगता है, ऐसा मुझे नहीं लगता है। मैं तो
What is the logic? At least explain me the logic.
I don't know, वो बेटर तरीके से जानते होंगे।
तो फिर ठीक है, ये सब मेरी समझ ये बोलती है, बाकी भैया वोटिंग वोटिंग अपने को पता नहीं, जिसको ज़्यादा वोट मिलेंगे वो जीतेगा या जीतेगी।
सही बात है। मैम अब लास्टली क्या कहना चाहेंगे दर्शकों से, कहाँ आप नजर आने वाली हैं, किस तरह के काम की तलाश में आप हैं?
देखिए फ़िलहाल तो मैं अभी भी bigg boss के काम में बहुत बिजी हूँ, जैसे आप देख रहे हैं, और जब तक bigg boss फिनाले ना हो जाए, और मुझे लगता है उसके दस पंद्रह दिन आगे तक भी हम यही करते रहेंगे, बट बहुत जल्द आप मुझे एक, अ, नए किरदार में देखेंगे, क्योंकि मैं भी एक अब किरदार करना चाहती हूँ, और, अ, and I will definitely announce it to you once the Basic process is done. So but till then I need your blessings, I need your support, goodwill, and uh, wishing you all a very happy Republic Day. Thank you.
Thank you so much Rinku ji, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके एंड बहुत अच्छा इंटरव्यू दिया आपने हमें।
Hi, this is Rinku Dhawan and you're watching me on TellyMasala.